नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। आज अपन पढ़ेंगे Animal Breeding and Genetics. ठीक है, Animal Breeding and Genetics की क्लास रहेगी आज की अपनी। Animal Breeding and Genetics, ठीक है, इसका एक पॉइंट पढ़ेंगे आज, प्रजनन के प्रकार यानी टाइप्स ऑफ ब्रीडिंग। क्या पढ़ेंगे? Types of breeding. आज पढ़ेंगे अपन टाइप्स ऑफ ब्रीडिंग। ठीक है, तो देखिए ब्रीडिंग का सबसे पहले मतलब क्या है, प्रजनन होता क्या है। तो अपने को क्या चाहिए, एक वांछित लक्षणों वाली संतति चाहिए। संतति का मतलब क्या है, जो क्रॉसिंग से उत्पन्न संतान है उसे क्या बोल रहे हैं अपन, संतति बोल रहे हैं। तो संतति में क्या चाहिए अपने को, कुछ वांछित लक्षण चाहिए, अच्छे प्रकार के या अच्छी गुणवत्ता के जो लक्षण हैं वो अपने को चाहिए। तो वांछित लक्षणों की संतति उत्पन्न करना क्या कहलाता है, प्रजनन कहलाता है। ठीक है, इसके लिए क्या किया जाएगा, एक नर जानवर और मादा जानवर के मध्य संकरण करवाया जाता है क्रॉस, और उससे संतति उत्पन्न होती है। अब वांछित लक्षणों वाली संतति उत्पन्न करना क्या कहलाता है, प्रजनन कहलाता है। ठीक है, जिसे अपन ने क्या बोला, ब्रीडिंग। अब पढ़ेंगे अपन ब्रीडिंग के प्रकार, क्लासिफिकेशन ऑफ ब्रीडिंग। तो देखिए ब्रीडिंग को कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं अपन। ब्रीडिंग को क्लासीफाई किया मैंने दो भागों में। ठीक, नंबर एक हो गया inbreeding. inbreeding यानी अंतः प्रजनन। ठीक है, पहला भाग मैंने बना दिया अंतः प्रजनन। दूसरा पार्ट हो गया इसका आउटब्रीडिंग, इसे क्या बोल दिया मैंने, बाह्य प्रजनन। ठीक, ब्रीडिंग को क्लासीफाई किया मैंने inbreeding और आउटब्रीडिंग में। inbreeding का क्या मतलब होता है, यदि संकरण करने वाले नर व मादा आपस में रिलेटेड हैं, ठीक है, आपस में संबंधित हैं, तो उसे क्या बोलेंगे, inbreeding. और संकरण करने वाले नर व मादा आपस में संबंधित नहीं हैं, चार से छः पीढ़ियों तक उनका कोई संबंध नहीं है, तो उस प्रकार की ब्रीडिंग को क्या बोल देंगे, आउटब्रीडिंग। ठीक, inbreeding को क्या बोला मैंने, आपस में संबंधित नर व मादा के मध्य क्रॉस, नर व मादा का संकरण क्या कहलाता है, inbreeding कहलाता है। जबकि आउटब्रीडिंग क्या कह रहे हैं अपन, जो आपस में संबंधित नहीं हो, आपस में संबंधित ना हो, ठीक है, ऐसे नर व मादा का क्रॉस क्या कहलाता है? आउट ब्रीडिंग कहलाता है। ठीक, inbreeding की बात करें अपन पहले, तो inbreeding को क्या करूं मैं, फिर आगे दो भागों में और विभाजित कर सकते हैं। इसको बोलते हैं अपन, एक तो हो सकती है इसमें क्लोज ब्रीडिंग और एक हो सकती है लाइन ब्रीडिंग। ठीक है, inbreeding को मैंने डिवाइड किया क्लोज ब्रीडिंग और लाइन ब्रीडिंग में। तो देखिए क्लोज ब्रीडिंग का मतलब क्या है कि जो नर व मादा जिनके मध्य संकरण करा रहे हैं वो आपस में निकटस्थ हैं, एक दूसरे के क्लोजली रिलेटेड हैं, क्लोजली रिलेटेड। ठीक, और यहाँ पे क्या होता है, क्लोजली रिलेटेड नहीं होते हैं, होते तो रिलेटेड हैं पर निकटस्थ नहीं होते हैं, या मैं इसको बोल दूं हिंदी में निकटस्थ संबंधियों के बीच की क्रॉसिंग है ये, और ये कहाँ पे है, दूरस्थ संबंधियों के मध्य का क्रॉस है। तो क्लोज ब्रीडिंग का अगर एग्जाम्पल लें अपन, क्लोज ब्रीडिंग का मतलब क्या है, जैसे किसी नर का मैंने मादा से क्रॉस करवाया, ठीक है, अब उसकी जो संतति उत्पन्न हो रही है, जैसे बछड़ा उत्पन्न हो रहा है, तो उस बछड़े का संकरण किससे करवा दे, उसकी माँ से करवा दे, तो उसे क्या बोलेंगे अपन, क्लोज ब्रीडिंग। ठीक है, यानी माता व पुत्र की क्रॉसिंग हो सकती है, माता व पुत्र का अगर क्रॉस करवाया जाए तो वो क्या कहलाएगा, क्लोज ब्रीडिंग कहलाएगा। ठीक है, पिता व पुत्री की क्रॉसिंग हो सकती है या फुल सिब्स की हो सकती है। फुल सिब्स, देखिए फुल सिब्स का मतलब क्या होता है कि वे संततियां जिनके माता व पिता दोनों समान हैं, यानी आपस में जो भाई बहन होते हैं, खास भाई बहन जिसे अपन बोलते हैं, वो क्या कहलाते हैं, फुल सिब्स कहलाते हैं। जबकि लाइन ब्रीडिंग कहाँ होती है, हाफ सिब्स के मध्य, हाफ सिब्स। इसका मतलब क्या है, इनके माता व पिता दोनों में से केवल एक जनक, एक पेरेंट क्या होता है, कॉमन होता है, या तो माता कॉमन होगी या पिता कॉमन होगा, दोनों कॉमन नहीं होते हैं। तो ऐसी संततियों को क्या बोलते हैं, हाफ सिब्स। भाई बहन जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं, हाफ सिब्स। तो इनके मध्य की क्रॉसिंग क्या कहलाती है, लाइन ब्रीडिंग। तो ये क्या पढ़ा अपन ने, inbreeding के प्रकार कौन कौन से हो सकते हैं और क्या क्या एग्जाम्पल होते हैं। अब आते हैं अपन आउट ब्रीडिंग पे। ठीक, आउट ब्रीडिंग, आउट ब्रीडिंग के लिए क्या बोला अपन ने कि वे नर व मादा जिनका आपस में कोई संबंध नहीं है उनके मध्य का क्रॉस क्या कहलाता है, आउट ब्रीडिंग कहलाता है। ठीक है, आउट ब्रीडिंग को अगर अपन आगे डिवाइड करें, क्लासीफाई करें, तो सबसे पहला नंबर आएगा इसमें अपना आउट क्रॉसिंग। देखिए आउट क्रॉसिंग का क्या मतलब होता है कि वे नर और मादा जो आपस में कोई संबंध नहीं रखते हैं, ठीक है, पिछली चार से छः पीढ़ियों तक उनके जो एंसेस्टर हैं, पूर्वज हैं, उनके मध्य कोई संबंध नहीं है, तो इनके मध्य का जो संकरण होगा वो क्या कहलाएगा, आउट क्रॉसिंग कहलाएगा। ठीक है, नंबर दूसरा होता है इसमें क्रॉस ब्रीडिंग।
क्रॉस ब्रीडिंग। तो देखिए क्रॉस ब्रीडिंग से क्या मतलब है, एक ही प्रजाति के दो अलग-अलग नस्लों के नर व मादा के मध्य का संकरण क्या कहलाता है, क्रॉस ब्रीडिंग कहलाता है। जैसे प्रजाति तो क्या है इसमें सेम है, प्रजाति समान होती है, ठीक है, जबकि नस्लें क्या होती है उनकी अलग-अलग, ब्रीड्स क्या होती है अलग होती है। जैसे एग्जाम्पल ले अपन, एच एफ व साहीवाल, ठीक है, मैं ले लूँ एच एफ का नर और साहीवाल की मादा ले लूँ, तो इन दोनों के मध्य का जो संकरण है वो क्या कहलाएगा, क्रॉस ब्रीडिंग कहलाएगा, ठीक है। इससे कौन सी नस्ल जनरेट हो गई, एच एफ एस बोला जिसे अपन, ठीक। तो इससे प्राप्त होने वाली संतति क्या कहलाएगी, क्रॉस ब्रेड, क्रॉस ब्रेड कहलाएगी, ठीक है। और ये सिस्टम जो है वो क्या कहलाएगा, क्रॉस ब्रीडिंग, यानी एक ही प्रजाति की दो अलग नस्लों के मध्य का संकरण क्या कहलाता है, क्रॉस ब्रीडिंग। नेक्स्ट देखिए grading up. Grading up out breeding का एक प्रकार है जिसमें क्या किया जाता है, नर जो होता है वो शुद्ध नस्ल का होता है, ठीक है, इसका जो नर होगा और एक होगी मादा। तो जो इसमें नर लिया जाएगा ग्रेडिंग अप में वो क्या होता है, उच्च वंशावली वाला होता है, यानी अच्छी क्वालिटी के जो लक्षण हैं वो सारे इस नर के अंदर होते हैं, जबकि मादा क्या होती है, नॉन डिस्क्रिप्ट होती है, ठीक। तो इस नर का जब इससे क्रॉस किया अपन ने तो यहाँ पे संतति उत्पन्न हुई, संतति, ठीक है, माना ही मादा संतति उत्पन्न हुई। अब इस मादा संतति का क्या करेंगे अपन, वापस इसी नर के साथ क्रॉस करवाएंगे, ठीक। इस मादा संतति का क्या किया अपन ने, इसी नर के साथ क्रॉस करवाया, तो ये क्या कहला रहा है, ग्रेडिंग अप कहला रहा है। ये जो मादा थी नॉन डिस्क्रिप्ट, ये किसमें जन परिवर्तित होती जा रही है, इसमें किसके लक्षण आते जा रहे हैं, इस उच्च वंशावली वाले नर के लक्षण आते जाएंगे। तो ऐसा करके सात से आठ जनरेशन, ठीक है, सात से आठ पीढ़ी पर अपने को क्या प्राप्त हो जाएगी, शुद्ध नस्ल की मादा प्राप्त हो जाएगी। तो इस तरीके को क्या बोलते हैं अपन, ग्रेडिंग अप बोलते हैं, ठीक है। इसमें ध्यान क्या रखना अपने को कि शुद्ध नस्ल या उच्च वंशावली वाला नस्ल नर होता है, जबकि नॉन डिस्क्रिप्ट यानी बिना किसी वंशावली वाली, जिसकी कोई रिकॉर्ड्स नहीं है अपने पास, कोई वंशावली का रिकॉर्ड नहीं है, उस प्रकार की मादा के मध्य का क्रॉस क्या कहलाता है, ग्रेडिंग अप। और इसी नर के साथ फिर अपन क्या कराएंगे, इसकी मादा संतति का क्रॉस पीढ़ी दर पीढ़ी करवाते रहेंगे और उससे क्या प्राप्त हो जाएगी अपने को, शुद्ध नस्ल की मादा प्राप्त हो जाएगी। तो इस तरीके को क्या बोलते हैं अपन, ग्रेडिंग अप। कितनी जनरेशन लगती है इसमें, सात से आठ पीढ़ी लगती है। नेक्स्ट देखिए टॉप क्रॉसिंग।
टॉप क्रॉसिंग भी क्या होता है, एक प्रकार से ग्रेडिंग अप ही होता है। ग्रेडिंग अप में क्या कर रहे हैं अपन, सात से आठ पीढ़ी तक क्रॉस करवाते जा रहे हैं उसी नर का उस मादा संततियों से। जबकि टॉप क्रॉसिंग में क्या होता है, शुद्ध नस्ल का नर होगा वह नॉन डिस्क्रिप्ट फीमेल होगी, दोनों के बीच केवल एक पीढ़ी तक क्रॉस किया जाता है। इसे क्या बोलते हैं अपन, टॉप क्रॉसिंग बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए, इधर लिख रहा हूं मैं, नेक्स्ट है स्पेसीज हाइब्रिडाइजेशन। स्पेसीज हाइब्रिडाइजेशन नाम से पता लग रहा है इसमें क्या कर रहे हैं अपन, स्पीसीज के मध्य संकरण करवा रहे हैं। स्पीसीज भी अलग अलग है, यानी जिन नर व मादा के मध्य संकरण करवाया जा रहा है, नर व मादा की प्रजाति ही क्या होगी, अलग अलग होगी, प्रजाति अलग अलग होती है। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल लें अपन, एग्जाम्पल म्यूल है, म्यूल पढ़ चुके हैं अपन। म्यूल किसका क्रॉस होता है, एमडीएम से याद रखने के लिए बोला था मैंने, ये किसका क्रॉस है, डंकी और मेयर का। ठीक है, डंकी यानी गधा और मेयर यानी घोड़ी, दोनों की प्रजातियां अलग अलग है, परंतु इनके संकरण से क्या मिल रहा है अपने को, म्यूल मिल रहा है। तो इस प्रकार का संकरण क्या कहलाता है, स्पीसीज हाइब्रिडाइजेशन। ये जो संतति होगी, जो नर संतति यहाँ से प्राप्त होगी, वो क्या होती है, बंध्य होती है, स्टेराइल होती है। नेक्स्ट और देखिए इसके एग्जाम्पल, म्यूल के अलावा क्या ले सकते हैं अपन, हिन्नी, ये भी पढ़ा था अपन ने। हिन्नी क्या होता है, स्टेलियन यानी नर तो इसमें घोड़ा होगा और फीमेल डंकी होता है। इनका क्रॉस क्या कहलाता है, हिन्नी कहलाता है। अपन जैसे लीगर है, टीगोन है, लीगर क्या होता है, मेल लोइन और फीमेल टाइगर के बीच का क्रॉस क्या कहलाता है, लीगर कहलाता है। ठीक है, कैटेलो हो गया, ये क्या है, कैटल यानी गाय और बफेलो के बीच का क्रॉस होता है। तो ये किस प्रकार के एग्जाम्पल हो गए, स्पीसीज हाइब्रिडाइजेशन। स्पीसीज हाइब्रिडाइजेशन में क्या होगा, दो नर व मादा जिनके मध्य संकरण करवाया जा रहा है उनकी प्रजातियां ही अलग अलग होती है। ठीक है, तो ये क्या पढ़ा आज अपन ने, ब्रीडिंग सिस्टम कौन कौन से होते हैं, कौन कौन सी तरीके से ब्रीडिंग करवाई जा सकती है, उनके बारे में पढ़ा अपन ने।